Excelsior News में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं रितेश गुप्ता। जिस तरह से गुलाम नबी Azad ने हाल ही में इस्तीफा दिया तो उसके बाद यहां पर एक के बाद एक दिग्गज नेता जो है कांग्रेस पार्टी को अलविदा कहता हुआ नजर आया। GM Saroori साहब की बात करें जो उमर अब्दुल्ला सरकार में मिनिस्टर थे, एमओएस थे, उन्होंने भी इस पार्टी को अलविदा कह दिया। और जिस तरह से गुलाम नबी Azad की पार्टी की बात करें तो कल यहाँ पर वो लॉन्च होने जा रही है, एक बड़ी रैली का आयोजन भी किया जा रहा है। इन तमाम सवालों पर आज हमारे साथ मुलाकात कर रहे हैं GM Saroori साहब। आइए सीधी बात करते हैं। सर, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
Thank you.
Azad साहब की कल रैली है, इस रैली को लेकर क्या तैयारियां की जा रही हैं और क्या उम्मीद है आपको?
देखिए, Azad साहब के रिज़ाइन के बाद ये उनकी होम स्टेट है और यहाँ इलेक्शन होने वाला है। फोकस तो अपना ज़्यादातर Azad साहब का और हम सब का रियासत Jammu Kashmir पे ही रहेगा, इसलिए उन्होंने एक शुरुआत जो की अपने घर से की और उसके लिए वो कर रैली जो कर रहे हैं और एक बड़े लोगों के साथ खिताब कर रहे हैं यहाँ सैनिक फॉर्म में। तो मैं लोगों से गुजारिश करूँगा कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग तशरीफ़ लाएँ और उनका खिताब सुनें।
जिस तरह से गुलाम नबी Azad की ये नई पार्टी है, एक नए विकल्प उभर कर सामने आ रहा है, लेकिन Jammu Kashmir की बात करें तो यहाँ पर कई पार्टीज़ हैं, रीजनल पार्टीज़ हैं, नेशनल पार्टीज़ हैं। इस बीच में Azad साहब की ये नई पार्टी को आप कहाँ देखते हैं?
देखिए, Azad साहब की जो पार्टी जो नेशनल लेवल पे बनाए जा रहे हैं वो सबसे टॉप की पार्टी हो, क्योंकि उनका जो आप 2005 से 8 तक और इतने 40 साल रियासत Jammu Kashmir के लोगों ने उनकी कारकर्दगी, उनका काम, उनका काज, उनका तामीर और तरक्की का नया vision, first shift, second shift, third shift, आज तो एक एक शिफ्ट का काम लोगों को नहीं मिल रहा है। आज अनस्किल्ड का पैसा नहीं मिल रहा है, आज आवास पैलेस का पैसा नहीं मिल रहा जिसका चर्चा पूरे हिंदुस्तान में है। आज ज, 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 जल जीवन के तहत जो पानी घर घर नल का है, कहीं पाइप का टोटा नहीं है। आज पानी के बगैर लोग तरस रहे हैं। मेरे ख्याल में अगर ये सही वाक़ा रहा, लोगों को हमारे एरियाज़ में बर्फ़ पिघल के पीना पड़ेगा पानी। ये हालात आज वहाँ लोगों को है। लिहाजा इसके लिए लोग जो तंग आमद बजंग आमद इतने तंग आए हैं, वो चाहते थे कोई मुतबादल आ जाए, उसका मुतबादल गुलाम नबी Azad साहब आए और इसीलिए आज ये सुनामी आप देख रहे हैं पूरे Jammu Kashmir में किस तरह से लोग सपोर्ट पे सपोर्ट करने के लिए जा रहे हैं।
चार तारीख जो आपने निर्धारित की, इसी चार तारीख को कांग्रेस पार्टी जो है हल्ला बोल करने जा रही है। जो बेसिक नेसेसिटीज़ हैं, जो दिन प्रतिदिन महंगाई बढ़ती जा रही है, इस तारीख के पीछे कोई खास वजह?
नहीं, इस तारीख हमने तो पहले तारीख मुकर्रर की, हमें उनका मालूम नहीं था वो, क्योंकि हमने पार्टी छोड़ दी थी, बाद में हमारा उनका कम्युनिकेशन कोई था नहीं, लिहाजा उनने कब मुकर्रर किया, हमने सबसे पहले आज से पंद्रह दिन पहले जो टाइम था वो मुकर्रर किया था कि चार दिन, जिस दिन रिजिग्नेशन हुआ उसी दिन हमने फैसला किया कि चार तारीख हम Jammu में करेंगे, उसके बाद चनाब वैली में करेंगे, फिर बारह तारीख को हम Kashmir में करेंगे। ये हमारा टूर प्रोग्राम उसी दिन का बना हुआ, हमारे किसी के हक में न किया, क्योंकि हमने पार्टी जो छोड़ दी, हमें उनका लेना देना कुछ भी नहीं है।
राहुल गांधी की वजह से जो है ये पार्टी छोड़ी गई है, ऐसा सबका कहना है, सभी लीडर्स का ये कहना है। तो राहुल गांधी ही अगर वजह थे तो आज ये फैसला क्यों लिया गया? राहुल गांधी जो है काफ़ी समय से जो है लीड कर रहे हैं, तो ये फैसला पहले भी लिया जा सकता था।
देखिए, हर वक्त मुकर्रर होता है हर चीज़ के लिए।
हर आदमी को टाइम दिया जाता है। जब जी ट्वेंटी थ्री बनी तो उसको डेढ़ साल ही हो गया ना, जब तंग आए फिर उसके बाद जी ट्वेंटी थ्री ने पूरी सजेशंस उनको दी, वो पार्टी को मजबूत करने के लिए। उनको कहा था कि ब्लॉक लेवल पे आप इलेक्शन करो, डिस्ट्रिक्ट लेवल पे इलेक्शन करो, आप स्टेट लेवल पे इलेक्शन करो, आप सेंट्रल लेवल पे इलेक्शन करो, आप ये जो ये जो मेंबरशिप कर रहे हैं वो सही ढंग की करो। सारी फेक मेंबरशिप उनके पास पड़ी हुई है, लोगों ने अपने वो वोटर लिस्ट में पकड़ पकड़ के मेंबरशिप भर दी है, वो सारी फेक है। और जो चौबीस अकबर रोब का होगा उनका आर्डर तो वही वहाँ प्रेसिडेंट बनेगा, तो जो बनेगा सो बनेगा। लिहाजा ये तबाही उन्होंने पहले से की, एक भी सजेशन नहीं मानी। जब नहीं मानी फिर तंग आमद तो भजंग आमद, फिर चारा नहीं था। और ख़ास करके हमें Jammu Kashmir के लोग जिस दलदल में फंसे थे उनको निकालने के लिए हमने इरादा किया था कि हम खिदमत खलक इबादत खुदा, हम अपने लोगों की ज़्यादा खिदमत करेंगे। इसलिए ये नेशनल पार्टी बनी ताकि उसकी इकाई जो Jammu Kashmir होगी उसका हेड जो है गुलाम नबी Azad होंगे और यहाँ के चीफ मिनिस्टर आइंदा बनने वाले गुलाम नबी Azad होंगे इंशाअल्लाह।
क्या गुलाम नबी Azad यहाँ पर अगर यूटी ही रहती है तो क्या वो सीएम फेस बनेंगे?
देखिए, प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया ने और होम मिनिस्टर ने पार्लियामेंट में कहा है कि हम जल्द से जल्द माकूल वक्त में यहाँ स्टेटहुड देंगे।
लेकिन माकूल वक्त की उन्होंने कुछ परिभाषा नहीं दी, ना ही कंडीशंस बताई कि ये माकूल वक्त कब आएगा।
देखिए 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 अगर पार्लियामेंट एक हलफ लेता है, एक मिनिस्टर जब बनता हलफ लेता है, अगर उन्होंने पार्लियामेंट में ये बात कही, उनका दायरा इख्तियार जो है वो पाँच साल है। पाँच साल में तीन साल तो उनके गुजर गए, अब दो ही साल रहे ना, साल में ये इलेक्शन है ना, अगर आखिरी इस साल में नहीं उन्होंने किया, उसका मतलब उन्होंने पार्लियामेंट में गलत बात कही, पार्लियामेंट को के साथ उन्होंने धोखा किया। धोखा कभी नहीं हो सकता है। मुझे उम्मीद है कि जो रियासत Jammu Kashmir की ख्वाहिशात हैं, ख्वाह वो जॉब की गारंटी हो, ख्वाह वो लैंड की गारंटी हो, ख्वाह वो स्टेटहुड वापस की बात हो, ये हमारी गुजारिश है और हम कहते हैं कि हमें वापस दिया जाए।
Jammu Kashmir अगर स्टेट बनती है तो सीएम फेस Azad होंगे, अगर यूटी ही रहती है तो तब भी क्या Azad साहब ही सीएम फेस रहेंगे?
देखिए, ये तो हमने फैसला किया गुलाम नबी Azad साहब तो चीफ मिनिस्टर यहाँ के होंगे, मगर लोग साथ देने चाहिए, नंबर्स आने चाहिए, वो लोगों के हाथ में। इधर से तो हम नहीं कहेंगे वो चीफ मिनिस्टर होंगे, वो तब होंगे जब लोग नंबर देंगे। मगर जिस तरह सुनामी आई हुई है यहाँ पे, जिस तरह लोग ज्वाइन कर रहे हैं, जिस तरह सपोर्ट आ रही है, मुझे उम्मीद है कि वो अगले चीफ मिनिस्टर होंगे। फिर उस वक्त फैसला करेंगे, यूटी होगी तब भी वही होंगे, नहीं होगी तब भी वही होंगे, मगर वो जदोजहद करेंगे और ज़रूरी स्टेटहुड जो है वापस लेंगे।
Jammu Kashmir में इतिहास में अगर देखें तो कोलेशन का जो है यहाँ पर साथ रहा है, तो Azad साहब की पार्टी किसके साथ कोलेशन में आ सकती है, किसके साथ कोलेशन करना पसंद करेगी?
देखिए, अभी तो हम नब्बे सीटों पर लड़े, अभी ये वक्त दूर है, अभी जब इलेक्शन नज़दीक आ जाएगा उस वक्त की जो स्थिति होगी वो फैसला करेगी।
क्या बीजेपी के साथ गठबंधन कर सकती है, कांग्रेस पार्टी के साथ कर सकती है?
वो तो सवाल ही बीजेपी का तो सवाल ही नहीं, उसके लाइट माइंडेड जो पार्टियां होंगी, जो सेकुलर पार्टी होंगी, उनके बारे में सोचा जाएगा।
क्या कांग्रेस ऑप्शन है उसमें?
वो तो सो सोचा नहीं, कांग्रेस का तो सवाल ही नहीं, उनके बाद रहा क्या, आप वो एक सीट भी नहीं लेंगे मेरे ख्याल में।
कल की रैली को लेकर क्या आम जनता से अपील करना चाहते हैं?
हमारी यही गुजारिश है, जोग दर जोग लोग आएँ तो वहाँ तशरीफ़ रखें और वहाँ Azad साहब के अपना स्पीच सुने और उस पर अमल करें।
बहुत बहुत शुक्रिया, आपने समय दिया। जी हाँ, गुलाम नबी Azad का एक नया विकल्प जो है Jammu Kashmir में आ रहा है और कल जो है इस पार्टी का लॉन्च किया जा रहा है, इस पार्टी की घोषणा की जा रही है और इस पार्टी में जो है पहले से ही कई सदस्य जो है विभिन्न पॉलिटिकल पार्टी से जो है यहाँ पर जुड़ रहे हैं और कांग्रेस पार्टी के कई दिग्गज नेता जो है कांग्रेस को अलविदा कर कर Azad साहब के साथ जुड़ते हुए नजर आ रहे हैं। इसके साथ करण सिंह और मुझे यानी रितेश गुप्ता को दीजिए इजाजत, फिर मिलेंगे, नमस्कार।